अगर कचवे के दिमाग को उसके सरीर से अलग कर दिया जाए तो ये करीब 6 महिने तक जीवित रह सकता है नमबर 2 कचवे के उपरी हिस्से में मजबूत आवरण में 60 हड़िया होती है जो एक दूसरे से जुड़ी होती है नमबर 3 कचवे का खून ठंडा होता है और यहां कहा जाता है कि ठंडे खून वाले प्राणी का जीवन का लंबा होता है नमबर 5 कचवे की सुनने और देखने की छमता बहुत अधिक होती है नमबर 6 मादा कचवे एक बार में 1 से 30 अंडे देती है नमबर 7 अंडे से बच्चे निकलने का समय 90 से 150 दिन का होता है नमबर 8 दोस्तों क्या आप जानते हैं कि मगर मच के इतने सारे दाथ होने के बावजूद ये अपने सिकार को चबाते नहीं बलकि सीधा निगल जाते हैं नमबर 9 क्या आपको मालूम है कि मगर मच अपने भोजन को पचाने के लिए छोटे छोटे पत्थरों के टुकड़े भी निगल जाते हैं नमबर 10 मगर मच ज़्यादा तक बरसात के मौसम में संबोग करते हैं मादा 20 से 50 अंडे देती है और ये 3 महिने तक इनको देख भल करती है